Good evening everybody, welcome to my channel TheInvisibleTrader. Hope आज लोगों ने थोड़े बहुत अच्छे पैसे कमाए होंगे। जो मार्केट में little bit deviations from the timing, not level, timing की बात कर रहे हैं हम। Bank Nifty में अगर हम बात करें, अगर आपको पता होगा मेरी जो ट्रेड थी Bank Nifty में सिर्फ यहाँ से यहाँ तक थी, वो भी वन मिनट के टाइम फ्रेम में। उसके बाद हमारी कोई in the entire day morning में तो ऐसे मैंने ट्रेड नहीं किया था। आइडियली यहाँ पे आई वाज ट्रैवलिंग, तो बट ये लिया जा सकता था, नो डाउट अबाउट दैट। यहाँ इसी के आसपास हमारी एक लेवल थी, अगर आपको याद होगा, यहाँ पे एक लेवल थी 46,751, मार्केट 730, 20 पॉइंट छोड़ दो, 20 पॉइंट की वजह से गिरा है, यहीं तक हमारी टारगेट थी। और एक ब्लाइंड सेल हमारा वीकली डू डाई लेवल के आसपास था, right. That was basically bank Nifty के upper side level. That means जिसने यहाँ पे Bank Nifty को मार्केट को उठाया, यहाँ तक आप लेके आ सकते हो। अगर ये, ये तो मैंने लाइव में दिखाया कि मेरे ट्रेड थे क्या, and in this trade this was an option selling trade, no buying, because during travel I generally don't initiate any buying trades. इसी में ही अपने 25,000 के आसपास पैसे बन गए थे, and that was my day. ये लिया जा सकता था, I could not take it, but ये वाला हमने लिया क्योंकि यहाँ तक लेवल था, यहाँ तक लेवल था, और यहाँ पे वन मिनट टाइम फ्रेम में ये कैंडल पे मैंने काट दिया था, ठीक है। Now did market behave the way we expected till now, है ना? Absolutely yes. मंडे का तो हमने ऑलरेडी वीडियो में बात करी है, मंडे मार्केट में फॉल आया। ट्यूसडे मार्केट में हम एक बुल साइड देख रहे थे आइडियली मोटा मोटा, और ये बुल को हमें जनरली एक पी बी टी एस टी हमें ट्राई करना था, क्योंकि 28 फरवरी we are expecting a gap down and a fall, right. तो अभी तक मार्केट ने has reacted, market has reacted the way we wanted, okay. कल होता है कि नहीं होता है वो देखना पड़ेगा। जैसे मैंने बोला था दो चीजें होंगी, पी बी टी एस टी अगर हम लेते हैं, मार्केट गैप अप हो गया तो भी घबराने की जरूरत नहीं है, एटलीस्ट 10:30 11 तक आप रुकना। अगर अपना व्यू के अगेंस्ट में मार्केट जाता है तो मार्केट आपको एटलीस्ट कॉस्ट टू कॉस्ट में मार्केट निकालने की कोशिश कर देगा बहुत इजीली। एटलीस्ट ये लेवल तक 46,563 तक मार्केट आएगा, फिर टूटा तो अलग बात है, राइट। मोटा मोटा टाइमिंग हमारी जो है, देखो 11 o'clock, 10:30 to 11 o'clock जो भी मैंने बोला था फर्स्ट टाइम में एक ब्रूटल सेल हो सकता है और एक गैप डाउन के साथ ब्रूटल सेल हो सकता है। अभी ग्लोबल मार्केट में वो सिनेरियो हो नहीं रहा है कि मार्केट गैप डाउन कर दे। However GIFT Nifty is also not so positive. तो देखते हैं मार्केट की ओपनिंग कहाँ होता है। अगर पूरे दिन भर में आज ग्लोबल मार्केट रेड हो जाता है तो वेरी वेरी हाई चांसेस कि मार्केट गैप डाउन ओपन करे और वो गैप डाउन कंटिन्यू करेगा।
कब तक? जो भी अगर ब्रूटल सेल होगा, होगा नहीं होगा आई डोंट नो, अगर क्योंकि हमने एक रिस्क लिया है, it's all about risk and permutation combinations, right? It's a game of probability always in trading. तो अपने Risk Management के हिसाब से जो हमने रिस्क लिया है, हम लोग होल्ड कब तक करेंगे? एटलीस्ट 10:30 तक मार्केट को होल्ड करेंगे मिनिमम। 10:30 तक ब्रूटल जो होगा वो फर्स्ट हाफ में होगा, अगर होना होगा तो मार्केट 10:30 11 ओ क्लॉक के आसपास ब्रूटल हो जाएगा। उसके बाद मार्केट थोड़ा बहुत सेल ऑन राइज में रहेगा, रेंज बाउंड करेगा, आई डोंट नो। एंड हमारी एक बाइंग भी है कल, ऐसा नहीं है कि बाइंग नहीं है। आफ्टर 1:30 2 ओ क्लॉक, मैंने मेरे ख्याल से I have given a time of 2 o'clock, you can take around 1:45। 1:45 से 2 ओ क्लॉक से आप एक बाइंग देख सकते हैं till 3:30। This is the pattern. अब इसमें से कौन सा होगा कौन सा नहीं होगा we don't know, but based on this pattern plus the price action जो हम बात करेंगे, जैसे ये हमारी जो हमने एक ट्रायंगल बनाया था, सिमेट्रिक ट्रायंगल, अगर आपको याद होगा मैंने एक सिमेट्रिक ट्रायंगल यहाँ पे बनाया था, मोटा मोटा फॉलिंग वेज टाइप है, more than the symmetric triangle. हमने ये बोला था कि इसमें, सॉरी ये ऊपर ट्रेंड लाइन था, नीचे वाला सिमेट्रिक, सॉरी नीचे वाला सिमेट्रिक ट्रायंगल, ये वाला, हमने ये एक्सपेक्ट किया था कि सिमेट्रिक ट्रायंगल के मिड तक मार्केट आ सकता है कल, बट मुझे अभी जो लग रहा है ना, मैक्सिमम मार्केट 46, ये जो सेल जोन है अभी यहाँ तक आना मुश्किल लग रहा है मेरे को पर्सनली Bank Nifty, बट ये जो सेल जोन है, ये सेल जोन आपका अभी बाय जोन में कन्वर्ट हो जाएगा। इसको आप प्लीज लगा के रखिएगा। मैक्सिमम पॉसिबिलिटी, इवन इफ ये gap down and brutal sell में maximum possibility of bank Nifty is 46,000, ये वाला 46,050 के आसपास, यहाँ तक, यहाँ तक मार्केट को आना बहुत ही मुश्किल का काम मेरे को लग रहा है। यहीं से मार्केट रिवर्स हो जाना चाहिए 46,000 के आसपास। ओके, हाउएवर अगर हम ऊपर से सेल कर रहे हैं, हमने सेल किया है, तो हमारी टारगेट एक्चुअली 46,200, ये जो है ना सिमेट्रिक ट्रायंगल का अपर ट्रेंड लाइन का प्रॉपर रीटेस्ट, और ये देखोगे तो वन ओ क्लॉक के आसपास ये रीटेस्ट हो ही जा रहा है एक्चुअली। ओके, सो 46,200 के आसपास मार्केट को हम ज्यादा से ज्यादा देख सकते हैं। ये टारगेट आया तो ठीक है, ये टारगेट आया तो ठीक है, ये नहीं आएगा मुझे लगता है, यहाँ तक आ गया तो भी बड़ी बात है। 46,000 अगर मार्केट आ गया तो भी बहुत बड़ी बात है। और ये जो भी आएगा मोस्टली ये 11 ओ क्लॉक से पहले आ जाएगा। 11 ओ क्लॉक से 1 ओ क्लॉक के बाद मार्केट रेंज बाउंड हो जाएगा, डाउन साइड कंसोलिडेट करेगा। The moment the consolidation is broken, okay, जैसे फॉर एग्जांपल ये कंसोलिडेशन किया और मार्केट ने मोमेंटम कैंडल किया आफ्टर 1:30, इसी मोमेंटम को आपको पकड़ लेना है और जितना मिला आपको आप ऑप्शन बाइंग में बाइंग कर सकते हो। ठीक है, That would be our trade plan. Now level के हिसाब से अगर हम देखें, ब्लाइंड सेल हमारा यही है जो आज का था, कल भी यही है। अगर मार्केट हमारे व्यू के अगेंस्ट में जाता है 46,820 इज ए ब्लाइंड सेल, नहीं जाना चाहिए मार्केट को। मार्केट इस लेवल के आसपास भी अगर ओपन करता है तो आप सेल करोगे, बट गैप अप में मार्केट, एक चीज याद रखना, अगर मार्केट गैप अप हो जाता है we are going to only wait for cost to cost, जो पी हमने लिया है BTST, only cost to cost तक हम वेट करेंगे, उसके बाद ट्रेल करेंगे, कॉस्ट टू कॉस्ट डेफिनेटली आएगा। यहाँ पे मार्केट कैसे रिएक्ट करेगा वी डोंट नो, व्यू गलत गया तो मार्केट ऊपर भी जा सकता है, ऐसा भी कर सकता है, ठीक है। तो gap down scenario is going to be a difficult scenario for us. Market को ideally, sorry gap up, market को आइडियली गैप डाउन करना चाहिए। गैप डाउन करके कंटिन्यू कर दे, डे लो तोड़ के यहाँ तक आ जाए 46,200 और 46,000 व्हाट एवर, ये जोन पे आ गया, कंसोलिडेट किया इस जोन में, इस जोन को ब्रेकआउट करेगा तो हम और एक बाई मार्केट में ले सकते हैं, बड़ा छोटा we don't know, this is preferable. But gap up scenario में याद रखना कॉस्ट टू कॉस्ट में निकल जाना है आपको, एक बार दोबारा री एंट्री आप कर सकते हो। लेवल जो है यहाँ पे अगर मार्केट गैप डाउन होके जाता है 46,560 ये swing low, and then 46,200 maximum 46,050, इससे ज्यादा मार्केट जाएगा नहीं। हाई चांसेस के 46,200 के लेवल के आसपास मार्केट बाउंस दे दे, बिकॉज ये कि सिमेट्रिक ट्रायंगल का रीटेस्ट होगा। Nifty की अगर हम बात करें, डाउजोन्स वैसे तो नेगेटिव है, बट Nifty में देखो आज भी, आज हमारी जो व्यू थी मार्केट में इलेवन ओ क्लॉक के बाद जो बाइंग थी मार्केट ने दिया, वैसे एग्जैक्ट टाइमिंग तो नहीं हुआ बट डायरेक्शन आपको मोटा मोटा मिला होगा। इलेवन ओ क्लॉक यहाँ से ये वाला इलेवन ओ क्लॉक टू थ्री थर्टी तक हम बाय में थे, यहाँ से हम सेल में थे, बट ये बड़ा सेल तो नहीं हुआ, it was like range bound market मोटा मोटा, यहाँ पे फिर भी आप पॉजिटिव बोल सकते हो, ठीक है। नाउ दिस इज कल की जो सेलिंग लेवल है वो ये है 22,237। इसके ऊपर मार्केट अगर गया तो आपका कोई भी पी पोजीशन होल्ड में नहीं होना चाहिए, irrespective of our views, irrespective of your loss. समझ में आया? ठीक है, इसीलिए मैं गैप अप सिनेरियो प्रीफर कर नहीं रहा। ज्यादा से ज्यादा मार्केट इस तरह का बिहेवियर कर सकता है, ठीक है, but it is not my preferable trade. अगर इस तरह का बिहेवियर किया तो डबल बॉटम से मार्केट दोबारा ऊपर जाएगा, no doubt about that. Trade हमारी जो होनी चाहिए वो ट्रेड होनी चाहिए, मार्केट को गैप डाउन करना चाहिए लेवल के नीचे। यहाँ से आप मोटा मोटा ये जो बाई जोन है सेकेंड स्विंग, यहाँ तक एक बार आना चाहिए।
इसके नीचे मुझे मार्केट थोड़ा मुश्किल लग रहा है। ये हफ्ते हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे शायद 22,000 के लेवल के आसपास मार्केट एक बार आ जाए, बट कल 22,050 के आसपास अगर मार्केट आया, वही हमारे लिए मतलब गंगा नहाना हो जाएगा। वहीं पे हम लोग टारगेट खत्म कर देंगे और यहाँ पे कंसोलिडेशन के बाद हम बाय करके एक हल्का सा रिकवरी अराउंड 60-70 पॉइंट्स का देख सकते हैं। This is my preferable trade. Level ये याद रखिए, ये स्विंग इसके नीचे भी ले सकते हो, 50 के आसपास ले सकते हैं। एक्चुअली मैंने थोड़ा ऊपर रखा है 60 के आसपास because of this swing. Okay, तो इसके वजह से मैंने ऊपर रखा है क्योंकि मार्केट यहाँ से भी घूम सकता है आइडियली। हाउएवर 50 तक मार्केट आ सकता है अगर ये लेवल मार्केट काटा या फिर मॉर्निंग में मार्केट ओपन होके ये लेवल भी अगर काट देता है तो भी हाई चांसेस है कि हम एक 100 पॉइंट का सेल पहले देंगे और फिर मार्केट में ऊपर जाएंगे। हाउएवर ये यहाँ तक आएगा कि अनदर 50 पॉइंट का फॉल देगा, वी डोंट नो। पता कैसे चलेगा? 1:30 से पहले बाय नहीं करना है, एज सिंपल एज दैट। ठीक है, 11:30 के बाद फ्रेश सेल नहीं करना है, इवन 11 बजे के बाद, 11 बजे के बाद फ्रेश सेल नहीं करना है। जो भी ब्रूटल होगा मॉर्निंग में होगा, अगर नहीं होता है तो कॉस्ट टू कॉस्ट निकल जाना है। 11 बजे तक जितना मिला वहां तक कॉस्ट टू कॉस्ट निकल जाना है। एवरीबॉडी इज क्लियर? ठीक है, बाकी देखते हैं क्या होगा कल मार्केट में। पी तो ले रखा है हमने अपने हिसाब से, अभी लाइव में देखेंगे जो होगा। Thank you very much, good night, जय माता दी।